नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल IAS Prep पर। हम यहाँ पर इस समय एक सीरीज़ के अंतर्गत इंटरव्यू जो लोअर सबार्डिनेट का चल रहा है 2015 का, उसमें जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं और अलग-अलग बोर्ड में जो पूछे जा रहे हैं उसको डिस्कस कर रहे हैं। इसमें हमने मिश्रा जी के बोर्ड का और द्विवेदी जी के बोर्ड के क्वेश्चन डिस्कस किए थे। आज हम गुप्ता जी के बोर्ड, A.K.Gupta जी का एक बोर्ड चल रहा है और कई लोग पूछ रहे थे कि बोर्ड में कितने सदस्य होते हैं। तो ये जो लोअर सबार्डिनेट का इंटरव्यू चल रहा है इसमें एक अध्यक्ष होते हैं और दो सदस्य और होते हैं बोर्ड में। ये पूरा बोर्ड होता है, यानी कि तीन लोगों का, और यहाँ पर आपको बैठ के इंटरव्यू देना होता है। पहले भी हम इस बात की जानकारी और इस पर डिस्कशन हम आपसे कर चुके हैं। तो आज हम गुप्ता जी के बोर्ड का, A.K.Gupta जी जो हैं उनके बोर्ड के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। गुप्ता जी ने एक कैंडिडेट से जब वहाँ पर वो पहुँचे कैंडिडेट, तो उनसे पूछा कि अपने बारे में बताएँ। पहला उन्होंने प्रश्न कर दिया कि अपने बारे में बताएँ। अपने बारे में आप क्या बताएंगे? यहाँ पे थोड़ा ये भी हम चर्चा कर लें। अपने आपके बारे में जब कोई पूछता है तो सबसे पहले आप वहाँ पे नाम वाम बताने का अगर आपसे रोका जाएगा तो आप नहीं बताएंगे, नहीं तो आप अपना नाम बताएंगे। नॉर्मली नाम रोक दिया जाता है कि नाम मत बताइए, स्थान मत बताइए, तो अपने बारे में आप क्या बताएंगे? तो अपने बारे में आप ये बताएंगे कि आपने क्या पढ़ाई की है और आप क्या कर रहे हैं, तब उससे आगे प्रश्न बनेंगे। फिर इन्होंने कहा कि आपके ज़िले के कृषि के बारे में, आपके ज़िले की जो कृषि है और कृषि के बारे में बताइए, और आपके ज़िले के रचनाकारों के बारे में बताइए जो कोई कोई रचनाकार रहे हों। जब इन्होंने अपने बारे में बताया पूछा होगा तो जाहिर सी बात है उसमें ज़िले की बात आ गई होगी, तो वहीं से ये प्रश्न बना होगा कि रचनाकार के बारे में बताइए और कृषि के बारे में बताइए कि वहाँ पे खेती कैसी है, ठीक है ना। तो ऐसी चीज़ों के लिए मैंने आपको पहले भी अलर्ट किया था कि तैयार रहना चाहिए। फिर उन्होंने कहा कि स्नातक और परास्नातक में क्या अंतर है। एक प्रश्न उन्होंने पूछा कि आप जो ग्रेजुएशन करते हैं और पीजी करते हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन, तो उसमें क्या अंतर है, और प्रारंभ और आरंभ में क्या अंतर है। एक इनका ये प्रश्न था। बड़ा इनका जो इनके जो प्रश्न हैं वो थोड़े से इंटेलेक्चुअल ज़्यादा है, थॉट बेस्ड प्रश्न देखिए पूछ रहे हैं। प्रारंभ और आरंभ में क्या अंतर है, राष्ट्रीय सुरक्षा और सामूहिक सुरक्षा, इसमें अंतर पूछ लिया, इनके बारे में बताइए, ऐसा प्रश्न इन्होंने किया। एक प्रश्न इन्होंने कहा कि जनजातियां किसे कहते हैं, जनजातियों के बारे में क्या प्रावधान है, इस पर प्रश्न किया। कुछ जनजातियों के नाम पूछे। फिर इन्होंने कहा कि नक्सल की समस्या बहुत है, नक्सल की समस्या के बारे में आप बताइए, भारत के कौन-कौन से स्टेट नक्सल की समस्या से प्रभावित हैं, तो नक्सल पे इन्होंने प्रश्न पूछ लिया। इन्होंने कहा कि मुगल काल के पांच शासकों के नाम बताइए, मुगल काल क्या था, मुगल काल के बारे में बताइए, है ना।
और आप इस बीच में देखिए न्यूज़पेपर में सड़क की सुरक्षा को लेकर जो भी चर्चाएं होती रहती हैं और ब्रिटेन के साथ में अभी एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग एमओयू भी साइन हुआ है, तो इन्होंने सड़क सुरक्षा, सड़क समस्या पे भी प्रश्न कर लिए। इन्होंने जल जनित बीमारियों के बारे में प्रश्न किए, जल जनित बीमारियां क्या हैं, ठीक है ना। इन्होंने एक प्रश्न स्नातक के विषय के बारे में लगभग सबसे पूछा कि आपके जो ग्रेजुएशन में विषय थे स्नातक में, तो ग्रेजुएशन वाले विषय, और जैसे विषय की बात आएगी तो जो भी आप सब्जेक्ट्स बताएंगे, मान लीजिए आपने हिस्ट्री बताया या आपने ज्योग्राफी बताया या आपने बीएससी किया है, बीटेक किया है, जहाँ से भी जो सब्जेक्ट बताएंगे तो उसकी सबसे बड़ी बात ये होती है कि उसका योगदान क्या हो सकता है जिस नौकरी के लिए आप इंटरव्यू दे रहे हैं, शासन प्रशासन में, प्रशासन में आप क्या योगदान हो सकता है, इस पे प्रश्न बन ही जाते हैं। तो इसके लिए आपको तैयार रहना चाहिए, ठीक है। आगे हम बात करें तो इनका जो बोर्ड है गुप्ता जी का, इन्होंने कुछ कैंडिडेट से ऐसे सिंपल सिंपल प्रश्न किए, बहुत ही सिंपल प्रश्न। जैसे इन्होंने एक प्रश्न किया, अक्षांश और देशांतर क्या होते हैं, है ना, लॉन्गिट्यूड एंड लैटिट्यूड के बारे में इन्होंने पूछ लिया। डोकलाम विवाद पर भी इन्होंने प्रश्न किया और यरूशलेम के बारे में कहा, पूछा कि ये क्या है, कौन सा शहर है, कहाँ की राजधानी क्या है, कैसे इसकी महत्ता क्या है, इसके बारे में इन्होंने प्रश्न पूछा। इन्होंने जो प्रश्न है वो सामाजिक समझौता क्या होता है, है ना, ये इस पे प्रश्न कर लिया। और कल्चर पे इन्होंने प्रश्न पूछे, भारतीय संस्कृति पे, बैंक बोर्ड ब्यूरो पे इन्होंने प्रश्न पूछ लिए, है ना। और ये इन्होंने पूछा पदों के बारे में भी कुछ प्रश्न किए, सप्लाई इंस्पेक्टर और ये मार्केटिंग इंस्पेक्टर, इन सब पदों के बारे में कि इनके दायित्व क्या होते हैं, इनके पद के कार्य क्या होते हैं, तो इन सब प्रश्नों को भी आप तैयार करके जाएं। ऐसे प्रश्न पूछे जाने भी चाहिए क्योंकि जिस सर्विस के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, अगर ऐसे नहीं प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो आ, समझ लीजिए आप उससे कहीं ना कहीं रह जा रहे हैं, परिचित नहीं हो पा रहे हैं, तो आपसे कभी-कभी ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं। गुप्ता जी ने पद्मावती फिल्म इसमें चर्चा में चल रही है और पद्मावत जिसका नाम बदल कर रख दिया गया है, तो उस पर भी प्रश्न पूछा, ठीक है ना। और इन्होंने कहा कि इस पर अपना विचार दीजिए, पद्मावत और पद्मावती वाला जो इशू चल रहा है तो पद्मावती पर अपना विचार दीजिए। ये बात आएगी तो जाहिर सी बात है आपसे पूछ ली जाएगी कि पद्मावत किसकी रचना है, तो मलिक मोहम्मद जायसी, मलिक मोहम्मद जायसी आपको ध्यान रखना चाहिए। इन्होंने फिर यहीं से प्रश्न पूछते हुए इतिहास से कि कोई कैंडिडेट रहे होंगे, उनसे पूछा कि प्लासी का युद्ध क्या था, कब हुआ, है ना। फिर इन्होंने ये भी पूछा प्रश्न कि आपने जो डिग्री ली है वो किस विश्वविद्यालय से ली है, है ना। और इसमें इन्होंने ये जो प्रश्न इनका था वो था कि लास्ट डिग्री आपने किस विश्वविद्यालय से ली है, जो आपकी लास्ट डिग्री है। देखिए, ऐसे प्रश्न करने में कई बार बोर्ड ये चाहता है कि आप अगर कुछ छुपा रहे हो कि कोई डिग्री की प्रश्न न पूछा जाए, बहुत बार ऐसा लोग छुपा लेते हैं, तो आप झटके में बता दें, ठीक है। तो ये प्रश्न इन्होंने किया। इसके बाद में हम देखें गुप्ता जी के बोर्ड के प्रश्नों को, तो गुप्ता जी ने बिटकॉइन पे प्रश्न किया है। बिटकॉइन इधर काफ़ी चर्चा में रही है, और ये बिटकॉइन क्या है, है ना, तो आभासी मुद्रा है ये, आप लोग जानते होंगे, इसके बारे में डिटेल थोड़ा पढ़ लीजिएगा। और इस पर गवर्नमेंट अब शिकंजा कसने जा रही है। अभी तक इसकी, इसको नियंत्रित करने का विश्व में कोई ऐसी मैकेनिज्म नहीं है जिससे इसको नियंत्रित किया जा सके। तो इन्होंने बिटकॉइन पे प्रश्न किया और रुपये की परिवर्तनीयता पर इन्होंने प्रश्न कर लिया। सहकारिता के बारे में इन्होंने प्रश्न पूछा कि सहकारिता क्या होती है। फिर इन्होंने जनसंख्या पर कुछ प्रश्न किए, जनसंख्या में माल्थस का सिद्धांत पूछ लिया, है ना। तो जब माल्थस का पूछ रहा है तो आप निश्चित तौर पे जनांकीय संक्रमण सिद्धांत भी पढ़कर जाइए, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इन्होंने समाज में भेदभाव को दूर करने के उपाय आपसे पूछे कि कैसे आप इसको दूर करेंगे अगर आपको अवसर दिया जाए, ठीक है ना। पदक्रम के बारे में इन्होंने पूछ लिया कि आपने पदक्रम जो भरा हुआ है इसमें फर्स्ट प्रेफरेंस पर आप रखते हैं ना, इंटरव्यू देने जाएंगे जब तो फॉर्म जो फिल करेंगे उसमें रखना होता है कि फर्स्ट नंबर पे आप कौन सी पोस्ट चाहते हैं। तो पदक्रम पे इन्होंने प्रश्न पूछा। पदक्रम पे जब उत्तर दीजिएगा तो उसको जस्टिफाई करने के लिए तैयार रहिएगा कि आप क्यों फर्स्ट पे दे रहे हैं। वहाँ पर वो समझते सब हैं, आप क्यों देते हैं ये आपको पता है और लगभग सबको पता है। 99% लोग क्यों देते हैं पदक्रम, वो उसका हेतु क्या होता है। वैसा हेतु होना नहीं चाहिए और बोर्ड में तो ऐसा कहिएगा ही नहीं, ठीक है ना। मैं जिस तरफ इशारा कर रहा हूँ आपको पता है, तो वो आप संतुष्ट करिएगा उनको कि आपने क्यों भरा है, ठीक है। फिर उन्होंने कहा कि अच्छा विभाग में जो कमियां हैं आप पहुंचेंगे तो कैसे उसका सुधार कर लेंगे। तो विभागीय सुधार पर इन्होंने प्रश्न पूछे कि विभाग में जो कमियां हैं उनमें कैसे सुधार आप करेंगे, ठीक है। आगे हम बात करें तो इन्होंने बार बार इसमें विकास चर्चा में रहता है, ये विकास भाजपा का एजेंडा था, है ना, और विपक्षी पार्टियां अधिकतर कहा करती हैं विकास गायब हो गया, विकास मर गया, विकास खो गया, जो भी कहती हैं। यहाँ पे इन्होंने पूछा कि विकास क्या है, ठीक है ना। निर्भया कांड पे इन्होंने प्रश्न कर लिया कि निर्भया कांड क्या है, क्या निर्भया कांड था। फिर निर्भया कांड की बात आएगी तो इसमें जो फंड वंड बाद में बनाए गए, फिर इनमें जो इसके दोषी थे जिनको सजा दी गई थी, जो छूटा, उन सब पे प्रश्न, ठीक है। तीन तलाक चर्चा में रहता ही है, कोई भी बोर्ड आपसे प्रश्न कर सकता है। तो ट्रिपल तलाक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ट्रिपल तलाक जो है राज्यसभा में अभी शीतकालीन सत्र में पास नहीं हो पाया, तो इस पे प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे। अंतिम शिक्षा आपने कहाँ से ली, फिर उन्होंने ये प्रश्न रिपीट किया।
और समाजशास्त्र सब्जेक्ट था जो कैंडिडेट थे ये, तो समाजशास्त्र सब्जेक्ट पे इन्होंने खूब प्रश्न पूछे। कोई भी जब सब्जेक्ट आपका होता है तो उस पर जो थॉट वाला पोर्शन होता है, हर सब्जेक्ट में एक थॉट का पोर्शन होता है। फर्स्ट पेपर में नॉर्मली ये इंक्लूड रहता है, जब ऑप्शनल आप लिखते हैं तो फर्स्ट पेपर में ही होता है, तो थॉट वाली चीज़ें तैयार करके आपको निश्चित तौर पे जानी चाहिए। गुप्ता जी ने एक कहा कि सबार्डिनेट आदि आपका आदेश नहीं मानते हैं तो आप क्या करेंगे। देखिए ये इथिक्स का प्रश्न हो गया है ना। यहाँ पर आप के तौर तरीके क्या होंगे, अगर आपका जो अंडर में काम करने वाला स्टाफ है, आपके अंडर में काम करने वाला, वो आपका नहीं मान रहा है कहना, आप ऑलरेडी सबार्डिनेट की तैयार इंटरव्यू देने के लिए गए हैं, परीक्षा के लिए इंटरव्यू देने गए हैं, और फिर आपके अंतर्गत अंतर्गत भी जो सबार्डिनेट होगा, तो बहुत बड़ा पद तो खैर इसमें होता नहीं है, लेकिन आपके अंदर में जो भी होगा, क्लर्क होंगे या चपरासी होंगे, तो वो नहीं मानेंगे तो आप क्या करेंगे, ऐसा इन्होंने पूछा। क्वालिफिकेशंस पे इन्होंने खूब प्रश्न किए। डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान के विषय में जो बातें डोनाल्ड ट्रंप ने कही है, तो इन्होंने पूछ लिया क्या कहा है ट्रंप ने, क्या कहा है पाकिस्तान के बारे में, क्या किया है, है ना। और ये सारे प्रश्न इन्होंने किए। उसके बाद में जो गुप्ता जी थे, गुप्ता जी ने क्वालिफिकेशंस खूब मैन पावर पे, ग्राम पंचायत पे, ग्राम पंचायत और नगर पंचायत, नगर निकाय के अभी चुनाव हुए हैं नगर निकाय वाले, तो नगर निकाय को पूछा और नगर निकाय को पूछने के बाद में इन्होंने क्या किया, ग्राम पंचायत की तुलना इससे करा दी, इसमें प्रश्न कर लिए, ठीक है ना। मैन पावर पे पूछा, वुमेन पावर के पे भी पूछ लिया, महिला सशक्तिकरण पे प्रश्न पूछ लिया, है ना। तो ये सारी चीज़ें आप लोग देख कर जाएं, जिनका भी इंटरव्यू है, जिनका नहीं भी है वो लोग भी इन चीज़ों के लिए तैयार रहें, भविष्य में उनसे पूछी जाएंगी, क्योंकि ये सब ऐसे प्रश्न हैं। किसी ने कैंडिडेट थे तो उन्होंने बीएड कर रखा था, तो इन्होंने बीएड पे प्रश्न करना चालू कर दिया कि बीएड क्या है, बीएड से क्या होता है, और बीएड ना किए हुए और किए हुए जो लोग हैं उनके पढ़ाने में क्या अंतर होता है, है ना। एक लेडी कैंडिडेट थी तो उनसे इन्होंने कहा कि कौन सा न्यूज़ चैनल आप देखती हैं, है ना। देखिए ऐसा, ऐसे तैयारी के लिए हमने आपसे कहा था कि न्यूज़ चैनल जो भी आप देखते हैं, जो भी पेपर्स, तो उसके संपादक और ये तैयार रखना चाहिए। तो न्यूज़ चैनल्स पे इन्होंने प्रश्न कर दिए। और ये विदेशी दौरे पे इन्होंने कहा कि कितने खिलाड़ी जाते हैं, इनकी क्रिकेट हॉबी रही होगी, तो क्रिकेट हॉबी से इन्होंने पूछ लिया जब विदेशी दौरा कोई होता है, कहीं पे खेलने जाते हैं तो क्रिकेट में कितने खिलाड़ी जाते हैं, ये प्रश्न इन्होंने कहा, ठीक है। और ये सारे प्रश्न थे जो कि पूछे गए। उसके बाद में आगे का जो डिस्कशन है, कहने का मतलब जो प्रश्नों पे हम कर रहे हैं उसको हम करेंगे, लेकिन ये वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा ना हो, आप इतना तैयार करिए। ये तीसरा एपिसोड हो गया। चौथे एपिसोड में हम अन्य बोर्ड के क्वेश्चंस लेके आपके पास आएंगे। तीन बोर्ड ये चल रहे हैं, अगर कोई नया आता है तो, या यही रहेंगे तो इनकी बातें हम करते रहेंगे आपसे। Thank you, thank you very much.